Good morning students, welcome to my channel CARRIER MAKER. चलो आज शुरू करते हैं आउटकम ऑफ Democracy का एक टॉपिक। पहला आउटकम टॉपिक का नाम है accountable, responsive and legitimate government. तो इस टॉपिक में जो टॉपिक है ये क्या इसमें पढ़ने वाले हैं, हम ये देखने वाले हैं कि जो डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होती है, जो डेमोक्रेटिक सिस्टम होती है, वो किस प्रकार का गवर्नमेंट प्रोवाइड करती है, वो लोगों के लिए किस तरह से काम करती है, ये आज डिस्कस करने वाले हैं। बट इसको डिस्कस करने से पहले हम लोग अभी देखेंगे कि इस पूरे चैप्टर में कितने तरह के आउटकम को डिस्कस किया गया है और कितने तरह के आउटकम को पूछा गया है, जिसमें आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज होते हो। तो चलो शुरू करें, कौन-कौन सा आउटकम है। तो देखो आउटकम नंबर वन तो आपको यहाँ हेडिंग के रूप में दिख रहा है, accountable, responsible and legitimate government, ये तो आपको यही दिख रहा है, ये पहला आउटकम है। दूसरा इकोनॉमिक ग्रोथ एंड डेवलपमेंट, जिसमें देखेंगे इकोनॉमिक ग्रोथ को रिलेट करेंगे डेमोक्रेटिक सिस्टम से, reduction of inequality and poverty. Number three accommodation of social diversity. Number four dignity and freedom of citizens. ये टोटल पांच आउटकम्स इस चैप्टर में डिस्कस किया गया है, जिसका एक आज हम कवर करने का प्रयास कर रहे हैं। तो चलो शुरू करें। तो यहां देखो तीन शब्द है इस हेडिंग में, अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिव एंड लेजिटिमेट। इस टॉपिक को क्लियर करने से पहले, इस टॉपिक को डिस्कस करने से पहले यही जानना जरूरी है कि ये अकाउंटेबिलिटी, ये रिस्पॉन्सिबिलिटी और ये लेजिटिमेसी क्या होता है। चलो शुरू करें। देखो तीनों का मतलब हमने लिख चुका है पहले ही। Accountable, expected to give an explanation of your action, ऐसा हिंदी तो उत्तरदायी है, बट इसको एक्सप्लेन कैसे करेंगे? जो भी हम एक्शन लेते हैं, जो भी हम काम करते हैं, उसका विवरण सामने वाले को बताना होता है, एक्सप्लेनेशन बताना होता है। इस एक्टिविटी को कहा जाता है अकाउंटेबिलिटी, ठीक है। दूसरा रिस्पॉन्सिव या responsibility, paying attention to somebody, something and reacting in a suitable और पॉजिटिव वे। मतलब यहां पे क्या कह रहा है, किसी भी चीज पे या किसी भी ब-, व्यक्ति पे क्या करना, ध्यान देना और क्या करना, उनके तरीके से पॉजिटिव वे में रिएक्ट करना, इसको कहते हैं जवाबदेही होना किसी पार्टिकुलर चीज के खिलाफ। अच्छा, उसके बाद लेजिटिमेट, रीजनेबल और एक्सेप्टेबल, मतलब वैध हो, सही हो। ये क्या होता है, कोई चीज रीजनेबल हो, तर्क के आधार पे सही लगे, सबको स्वीकार हो, उसे हम कहते हैं लेजिटिमेसी। तो ये तो तीन वर्ड तो यहाँ समझ में आ गया। अब इन वर्डों को अकाउंटेबिलिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी और लेजिटिमेसी को हम कनेक्ट करके किसके साथ देखेंगे, ये गवर्नमेंट जो टर्म है इसके साथ डिस्कस करेंगे। तो चलो सबसे पहले देखते हैं हम अकाउंटेबल गवर्नमेंट प्रोवाइड करता है या नहीं डेमोक्रेटिक सिस्टम।
तो अकाउंटेबिलिटी देखते हैं सबसे पहले। डेमोक्रेटिक सिस्टम में क्या होता है ना, डेमोक्रेटिक सिस्टम में सबसे पावरफुल किन्हें कहा जाता है? सबसे पावरफुल कहा जाता है पीपल को, क्योंकि पूरा का पूरा पावर उन्हीं के हाथ में होता है और वो अपने रिप्रेजेंटेटिव्स को पावर देते हैं। ठीक है, तो ये डेमोक्रेटिक सिस्टम के अंदर देखो लोगों के पास किस प्रकार के राइट्स है। People have right to choose their ruler. लोगों के पास राइट्स होता है अपना रूलर्स चुनने का। कैसे चुनते हैं रूलर्स? वो क्या करते हैं, इलेक्शन के माध्यम से वोटिंग देते हैं और फिर उनका अपना रिप्रेजेंटेटिव चुना जाता है और वो बन जाता है रूलर। तो ये राइट्स पीपल को कहाँ मिलता है? डेमोक्रेटिक सिस्टम में। Number two, people will have control over their rulers. People का क्या है? पावर है। पीपल को कंट्रोल करने का भी अधिकार है, किसको? अपने रूलर्स को। Number three, citizen should be able to participate in decision making process. और अगर आवश्यकता हो, अगर जरूरत पड़े, जब भी वेनेवर, जब भी जरूरत पड़े तो सिटीजन्स क्या कर सकता है, डिसीजन मेकिंग जो प्रोसेस होता है, गवर्नमेंट जिस भी प्रोसेस से डिसीजन को पास आउट करता है, उस डिसीजन मेकिंग में सिटीजन्स को क्या करना है, पार्टिसिपेट करने का भी अधिकार मिला हुआ रहता है। ये तीन मेजर राइट्स जो है ना गवर्नमेंट से रिलेटेड पीपल को डेमोक्रेटिक सिस्टम में दी जाती है। इन सब का प्रोसेस है, कैसे कैसे क्या होता है, ये सब है। तो ये जो चीजें हैं, ये क्या, ये क्या शो कर रहा है? ये शो कर रहा है अकाउंटेबिलिटी को। जैसे आप देखो क्या कर रहा है, एक्सप्लेनेशन देना। तो देखो लोगों, रूलर्स को चुनने का, रूलर्स को कंट्रोल करने का और डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में भाग लेने का, भाई तो ये गवर्नमेंट का एक्शन है। और गवर्नमेंट क्या कर रहा है, इन सारे एक्शंस में लोगों को क्या कर रहा है, पार्टिसिपेट करने का अधिकार दे रहा है, लोगों के सामने एक्सप्लेन कर रहा है। वो डिसीजन भी पास करेगा उसको भी बता के ही करेगा, पर जो चुनने का जो प्रोसेस है उसमें भी सब कुछ बता करके ही ओपनली क्या करेगा, चुनाव करेगा। तो ये गवर्नमेंट का एक टर्म को शो कर रहा है। टर्म कौन सा है, अकाउंटेबिलिटी। तो अकाउंटेबिलिटी अकाउंटेबल गवर्नमेंट देता है, इसमें कोई दो राय नहीं है। डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है ये अकाउंटेबल गवर्नमेंट प्रोवाइड करता है। अब देखते हैं दूसरा टर्म पे चलते हैं। दूसरा है रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट देता या नहीं देता है डेमोक्रेटिक सिस्टम, ये आप पहले साइड करो। उस टर्म पे जाने से पहले कुछ चीजें हैं जो जानना है, जैसे जो गवर्नमेंट है ना, क्या वो एफिशिएंट है, क्या वो मतलब अच्छी सरकार है, पर्याप्त है, तो कैसे इस चीज को समझेंगे? तो इस चीज को समझा जाएगा एक टर्म से, टर्म है डिसीजन मेकिंग प्रोसेस से। मतलब जो डिसीजंस पास आउट करता है ना डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, उसका प्रोसेस क्या है, और उस प्रोसेस को क्या करेंगे, एग्जामिन करेंगे, और फिर उससे निकल के आएगा कि गवर्नमेंट रिस्पॉन्सिबल है या नहीं, गवर्नमेंट हमारी चीज़ों पे क्या करता है, हमारे लिए पॉजिटिव वे में अपना निर्णय दे पाता है या नहीं, ये देखने वाले हैं डिसीजन मेकिंग प्रोसेस से। तो इसको ना क्या करेंगे, दो टर्म में इसको कंपेयर करेंगे। यहाँ दो तरह के गवर्नमेंट को हम लोग डिस्कस कर लेंगे। एक गवर्नमेंट हम ले लेते हैं, चलो डेमोक्रेसी, और दूसरा गवर्नमेंट हम ले लेते हैं यहाँ पे, चलो कोई भी अदर ले लेते हैं, मान लो डिक्टेटरशिप ही ले लिए, तो इन दोनों का हम डिसीजन मेकिंग प्रोसेस देखते हैं। चलो पहले देखते हैं Democracy का किस कंडीशन पे, तो Democracy का देखते हैं इन टर्म्स ऑफ टाइम पे, मतलब डिसीजन जब पास करना होता है तो कितने टाइम को कंज्यूम करता है डिक्टेटरशिप और Democracy, या फिर मोनार्की और Democracy. चलो मोनार्की को डिसीजन लेना हो, वो क्या करेगा, फट से डिसीजन लेगा और झट से अप्लाई कर देगा पूरे सभी लोगों पे, कोई किसी भी प्रकार का बिना किसी बहस के, बिना किसी दबाव के वो तुरंत डिसीजन लेगा। कौन? डिक्टेटर भी कह सकते हो और मोनार्की भी कह सकते हो। लेकिन जब हम Democracy में आते हैं तो वो फॉलो करता है बहुत सारे प्रोसेस को। क्या फॉलो करता है, तो देखो वो डिस्कस रूटीन्स फॉलो करते हैं। रूटीन्स को आप कह सकते हो ना, वो, अ, शेड्यूल्स फॉलो करते हैं, मीटिंग्स को करते हैं, डिबेट करते हैं, इन सारे प्रोसेस को फॉलो करते हैं और हर एक पॉइंट्स को देखते हैं। कौन? जो डेमोक्रेटिक सिस्टम में रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं वो ये सारी चीज़ें देखते हैं और उसके बाद क्या करते हैं, डिसीजंस पास करते हैं। तो क्या होता है ना कि जब नॉन गवर्नमेंट आता है, नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट की बात आती है, तो वो बहुत ही कम टाइम में डिसीजंस को पास कर देते हैं। लेकिन जब Democracy की बात आती है ना, तो क्या करते हैं, ये टाइम ज़्यादा ले लेते हैं, डिले कर देते हैं। एक एक डिसीजन पास होने में तो कभी-कभी दस साल भी लग जाता है, तब भी बढ़िया से एप्लीकेबल नहीं हो पाता है। तो इस, इस मामले में ये कह सकते हो आप कि Democracy बुरा है और दूसरे फॉर्म जो गवर्नमेंट है वो अच्छा है। किस मामले में? डिसीजन मेकिंग प्रोसेस में। लेकिन, लेकिन दूसरी बात, जब हम इन टर्म ऑफ कॉस्ट देखें, मतलब कॉस्ट कहने का मतलब है ना, जो डिसीजन निकल के आया है उस डिसीजन का वैल्यू क्या है, अगर इस वैल्यू के आधार पे अगर जज करें तब समस्या खड़ी होगी। कैसे समस्या खड़ी होगी? तो चलो वैल्यू निकालते हैं। Suppose that democratic system non democratic system में डिक्टेटर ने डिसीजन पास आउट कर दिया, सपोज that राजा ने डिसीजन पास आउट कर दिया, अब उसका इफेक्ट अगर लोगों पे निगेटिव पड़ जाए, उसके वजह से लोगों का लाइफ डिस्टर्ब हो, तो कितने परसेंट चांसेज है कि वो डिसीजंस वापस ली जाएगी? जीरो परसेंट, दस परसेंट हो सकता है, बट नहीं, नहीं के बराबर चांस है, नहीं वापस लेगा। लेकिन अगर हम Democracy में आते हैं तो Democracy इसी प्रॉब्लम से बचने के लिए क्या करता है, बहुत लॉन्ग, लंबा प्रोसेस को फॉलो करता है। वो क्या करता है, अ, सारा, सारा टर्म देख लेता है और प्रयास करता है कि टेन परसेंट भी गलत होने की संभावना ना हो और सब लोगों के माध्यम से जो डिसीजंस पास आउट हो रहा हो वो एक्सेप्टेबल हो। तो जब हम डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को देख रहे हैं, ठीक है, डिक्टेटर, अ, नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट और डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट में, तो फिर हम क्या देख रहे हैं कि टाइम टेकिंग के मामले में Democracy बुरा है, बाकी गवर्नमेंट अच्छा है। लेकिन जब उस डिसीजन के वैल्यू, उस डिसीजन के कॉस्ट की बात की जा रही है, तब Democracy बढ़िया है, दूसरा गवर्नमेंट क्या है, बढ़िया नहीं है। तो चलो एक तो दो चीजें तो समझ में आ गई। अच्छा तीसरा देखते हैं, तीसरा देखते हैं ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी मीन्स क्या होता है पहले ये समझ लो आप। Citizens have right to examine the process of decision making. Examine मतलब समझ रहे हो ना, जिस प्रक्रिया से डिसीजन को पास किया गया उस प्रोसेस को एग्जामिन करने का पावर डिसीजन के पास होनी चाहिए, सॉरी सिटीजन्स के पास होनी चाहिए। इसी पावर को कहा जाता है ट्रांसपेरेंसी। और फिर ये Democracy देता है। राजा कभी नहीं देगा कि हम जैसे डिसीजन पास कर रहे हैं ना, आके बैठ के सिटीजन तुम बताओ कि कैसे क्या करना है, तुम देखो कि हम ऐसे ऐसे कर रहे हैं, नहीं बताएगा वो। डिक्टेटर भी नहीं बताएगा। लेकिन डिक्टेटर, सॉरी Democracy में ये चीज़ें होती है, हम मीडिया के थ्रू या क्या करते हैं, गवर्नमेंट के डिसीजन मेकिंग प्रोसेस को देखते हैं, रिएक्ट भी करते हैं। तो यहाँ पे क्या देख रहे हैं कि ये तीन चीज़ें जो है ना, ये क्या बता रहा है, ये बता रहा है कि ये हमारी और हम, हमें, हमें ध्यान में रख के, सिटीजन्स को ध्यान में रख कर क्या क्या किया जा रहा है, कुछ किया जा रहा है, उसका रिएक्शन क्या हो रहा है, पॉजिटिव हो रहा है अगर डिसीजन मेकिंग को देख रहे हैं। तो इस मामले में भी हम देख रहे हैं कि जो गवर्नमेंट मिल रहा है Democracy के माध्यम से, वो कौन सा गवर-, गवर्नमेंट कैसा है, वो रिस्पॉन्सिबल है, वो गवर्नमेंट कैसा है, एफिशिएंट। अब थर्ड वर्ड जो है वो है लेजिटिमेसी, मतलब जो गवर्नमेंट है वो क्या है, रीजनेबल है या नहीं, एक्सेप्टेबल है नहीं। ये चीज़ समझने के लिए ना Democracy के कुछ सिस्टम्स को, कुछ इंस्टीट्यूशंस को, कुछ रेगुलेशंस को जानना है। जैसे Democracy में कुछ प्रैक्टिसेज और इंस्टीट्यूशंस है जो फॉलो किए जाते हैं। जैसे सबसे पहला है regular free and fair elections, मतलब Democracy में हर पाँच साल के बाद रेगुलर, फ्री और फेयर इलेक्शंस होते हैं, ये इसका प्रैक्टिसेज है, इंस्टीट्यूशंस है। दूसरा, open public debate on major policies and legislation. जो मेजर पॉलिसीज होता है ना पीपल से रिलेटेड, उसको लागू कैसे करना, उसको डिबेट कैसे करना, ये ओपन पब्लिकली होती है। And number three, citizens right to information about the government and its functioning. Citizens के पास राइट टू इंफॉर्मेशन होना चाहिए कि गवर्नमेंट कैसा है, क्या है और ये काम कैसे करता है। ये तीन चीजें जो है ना regular, uh, sorry institutions and practices है। अब इसका रिकॉर्ड देखते हैं। जब इसके रिकॉर्ड को देखा जाए ना तो Democracy जो है ना इस मामले में, मतलब फ्री एंड फेयर इलेक्शन के मामले में इसका जो रिकॉर्ड है वो बहुत अच्छा है। किसके मामले में? फ्री और फेयर इलेक्शन के मामले में। लेकिन अगर दूसरे डेमोक्रेसीज को देखी जाए, मोस्ट ऑफ द डेमोक्रेसीज, जितने भी डेमोक्रेसीज वर्ल्ड में है उसमें से मोस्ट ऑफ द डेमोक्रेसीज को देखा जाए तो इस, इस काउंट में क्या होता है ना, इन सारे काउंट्स में ये मिक्स रिकॉर्ड को शो करता है, मतलब अच्छा रिकॉर्ड शो नहीं करता है। जैसे उदाहरण के तौर पे गवर्नमेंट का जो डिस्कशन होता है ना, पब्लिक डिबेट होता है, उसके बारे में ओपनली पब्लिक को जानकारी नहीं मिल पाती है। गवर्नमेंट का काम या गवर्नमेंट के बारे में जो सिटीजन्स का राइट टू इंफॉर्मेशन है, ये भी पब्लिक को पूरी तरह से जानकारी नहीं मिल पाती है।
ये मिक्स रिकॉर्ड शो करता है। इस बस ये फ्री और फेयर इलेक्शन के मामले में इसका रिकॉर्ड थोड़ा अच्छा है। तो ये जो चीज़ें है ना, ये डाउटफुल में डाल देता है, ये डाउटफुल बना देता है कि डेमोक्रेटिक सिस्टम जो है वो तो अच्छा ही नहीं, जो गवर्नमेंट है वो तो अच्छा ही नहीं है। लेकिन एक और चीज़ें हैं जो देखने लायक है Democracy में। और क्या होता है Democracy में हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं, क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि ये लोगों का जो नीड्स है ना उसके प्रति जो गवर्नमेंट होगा वो अटेंटिव होगा, वो मतलब एक्टिव होगा। गवर्नमेंट क्या करेगा, हमारे नीड्स के लिए तुरंत एकदम केयरफुल होकर काम करेगा। दूसरा, फ्री ऑफ करप्शन, गवर्नमेंट जो होगी ना वो करप्शन से फ्री होगा। अब ये करप्शन ही एक ऐसा मात्र वर्ड है जो Democracy को बुरा बना देता है, ये एक वर्ड काफ़ी है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि जो नॉन डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट है वो करप्टेड नहीं होगी। और ये भी क्या कह सकते हैं कि करप्शन के मामले में हम Democracy को इग्नोर कर दें। इन सब चीज़ों में हम देख रहे हैं ना, तो इन सब चीज़ों में डेमोक्रेटिक का सिस्टम का रिकॉर्ड अच्छा नहीं है, सबका नहीं, कुछ का होगा, कुछ कंट्री का, कुछ का नहीं है। तो क्या इस मामले में हम Democracy को साइड कर दें? नहीं करते हैं। फिर भी पूरे वर्ल्ड में अधिकांश कंट्री ने अडॉप्ट कर रखा है। कारण क्या है इसका? कारण देखो क्या है, कारण है डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट जो है ना मे बी स्लो, ये स्लो हो सकता है, लेस एफिशिएंट हो सकता है, मतलब प्रॉपर काम नहीं कर सकता है, और ना ही हमेशा लोगों के रिस्पॉन्स प्रति रिस्पॉन्सिबल या क्लीन हो सकता है लोगों के नीड्स के लिए। उसके बावजूद भी ये जो गवर्नमेंट है ये लोगों के द्वारा चुना गया अपना गवर्नमेंट है। यही वजह है कि लोग क्या करते हैं, इसको प्रेफर करते हैं। कम से कम लोगों के पास एक पावर तो है ना कि हम इसको चुनेंगे, नहीं काम करेगा पाँच साल के बाद चेंज कर देंगे। अगर आप अपने बुक में देखो ना तो एशियन कंट्रीज ने क्या किया है, सबसे ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव को चुनना ही प्रीफर किया है और डेमोक्रेटिक सिस्टम को ही प्रीफर किया है इन कमियों के रहते हुए, इसका मिक्स रिकॉर्ड रहते हुए भी। और ये प्रूव करता है कि जो भी गवर्नमेंट बनता है पीपल के माध्यम से वो क्या है, वो लेजिटिमेट है, वो क्या है, सही गवर्नमेंट है। तो पहला जो टॉपिक था आपका अकाउंटेबल, रिस्पॉन्सिबल और लेजिटिमेसी वाली जो बात थी, इसको हमने आज कवर किया। अभी टोटल कितने टॉपिक अभी भी बचे हुए हैं, एक, दो, तीन और चार। ये चार टॉपिक और है जो इस पूरे चैप्टर में अभी डिस्कस करना बाकी है। और इन चारों पांचों में यही थोड़ा सा आपको उलझाता था, बाकी टॉपिक तो बहुत ईजी है, वो देखेंगे अगले वीडियो में। That's all.